मैं उम्मीद करता हूं CBI, ED, income tax department, DRI, SEBI, ये सारी कंप, ये सारी एजेंसियां अडानी के घरों पर छापे मारेंगी, उनके, उनको बुला के पूछताछ करेंगी, इस भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करेंगी।
क्या मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के पीछे भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा प्लान है? क्या मनीष सिसोदिया को अंदर करने के बाद बीजेपी दिल्ली में बड़ी घात लगाकर बैठी है? और सिसोदिया अभी तो फिलहाल हमने अपने दर्शकों को बताया कि अप्रैल तक के लिए उनकी रिमांड को बढ़ा दिया गया है, लेकिन ऐसे में एक सवाल यह भी खड़ा होता है कि क्या आने वाले वक्त में आम आदमी पार्टी के कई विधायकों को अब सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा और ऐसे में सिसोदिया को बचाने क्या सड़कों पर उतरेगी आम आदमी पार्टी? और कैसे संजय सिंह ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा, सरकारी एजेंसियों पर निशाना साधा, इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे और यह भी दिखाएंगे कि कैसे संजय सिंह बीजेपी को पूरी तरीके से एक्सपोज कर रहे हैं, अडानी के मुद्दे पर किस तरीके से केंद्र सरकार को एक्सपोज कर रहे हैं, लेकिन सरकार के पास जवाब नहीं है। इसी मुद्दे पर फिलहाल मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं हमारी खास सहयोगी नाजमीन। और नाजमीन, बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में आपका। और सबसे पहला सवाल नाजमीन मेरा ये रहेगा कि फिलहाल जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि दिल्ली के अंदर सियासी संग्राम छिड़ा हुआ है, दिल्ली में हम देख रहे हैं आम आदमी पार्टी वर्सेस बीजेपी की लड़ाई, आम आदमी पार्टी वर्सेस एलजी की लड़ाई भी देखने को मिल रही है। और जो लड़ाई इस वक्त देखी जा रही है और इस वक्त जो हालात दिखाई दे रहे हैं, क्या वो ये है कि दिल्ली में एक बड़ी साजिश रची जा रही है जो हर कोई देख रहा है? दिल्ली का अर-, अरविंद केजरीवाल हाथ जोड़कर कहते हैं कि भैया दिल्ली का बजट तो पेश हो जाने दो, ये बजट हमारा नहीं है, दिल्ली की जनता के लिए। दिल्ली की जनता काफी समय से कई चीजों की मांग कर रही थी, उसको ध्यान में रखा, लेकिन बीजेपी शोर शराबा करती है। तो क्या बीजेपी का मकसद है शोर शराबा करो और कैसे भी करके आम आदमी पार्टी के विधायकों को खरीदो, सरकार गिराओ?
देखिए, बीजेपी अभी दिल्ली में टिक तो नहीं पाई है। जिस तरीके से दो बार मुख्यमंत्री के तौर पर अरविंद केजरीवाल देखे जाते हैं, एमसीडी का चुनाव जीते जाते हैं, तो इस तरीके से देखा जाए तो बीजेपी अब एक रणनीति तैयार कर रही है दिल्ली में अपने पैर पसारने के लिए, जिसके जरिए सीबीआई और ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसी के चलते दिल्ली बजट पेश भी नहीं होने दिया जाता। यहाँ पर बताया जाता है कि अरविंद केजरीवाल ने कुछ मुद्दों को लेकर साफ तौर पर बताया नहीं है। इन मुद्दों को लेकर बजट सत्र के दौरान बजट पेश नहीं होता है और उसी को लेकर केजरीवाल हाथ जोड़कर बोलते हुए भी नजर आते हैं कि बजट पेश होने दो। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि मोदी सरकार के तले जो सीबीआई और ईडी की एजेंसियां दबी हुई हैं, उन्होंने किस तरीके से काम किया है दिल्ली में।
मनीष सिसोदिया को लेकर, सत्येंद्र जैन को लेकर। आपको बता दें कि इसी मुद्दे पर तेजस्वी यादव ने भी विधानसभा में बोला था कि मनीष सिसोदिया को लेकर सीबीआई और ईडी ने कई घंटों तक पूछताछ की और यही बात तेजस्वी यादव पर भी लागू की गई। तो
नाज़मीन, अपनी बात आगे रखिएगा। इसी में मेरा एक सवाल ये है कि अडानी का मुद्दा छुपाने के लिए, आ, आ, किरण पटेल का मुद्दा छुपाने के लिए, भारतीय जनता पार्टी में ऐसे तमाम जो राज आए हैं निकलकर सामने, सरकार का घोटाला है, इन तमाम चीजों को छुपाने के लिए क्या विपक्ष पर छापे मारे जा रहे हैं? क्या सरकार गिराने की कोशिश की जा रही है ताकि जनता का ध्यान यहीं पर रहे और जनता सरकार से सवाल ना पूछ पाए?
देखिए, बिल्कुल एकदम सही बात है कि सरकार गिराने की तैयारियों में तो लगी हुई है मोदी सरकार। एक तरह से आप देखेंगे चुनाव का सिलसिला भी शुरू हो चुका है, चुनाव को देखते हुए सभी पार्टियां लग चुकी हैं, विपक्ष भी लगातार मोदी सरकार पर हमलावर हो रही है। तो अपने इन गंभीर मुद्दों को छुपाने के लिए और अडानी का मुद्दा बाहर ना जाए, किरण पटेल का मुद्दा बाहर ना जाए, उसको दबाने के लिए विपक्ष के इन छोटे छोटे मुद्दों को उठाकर उसे ऐसे गंभीरता से पेश किया जाता है कि देश के साथ गद्दारी की जा रही है, लोकतंत्र पर खतरा विपक्ष ही बनता जा रहा है। तो यहाँ पर एक संग्राम छिड़ा हुआ है विपक्ष और मोदी सरकार का, और यही संग्राम यहाँ पर आप मोदी सरकार की तरफ से देखेंगे कि किस तरीके से विपक्ष पर हमलावर लगातार वो दिखाई दे रही हैं और कहीं ना कहीं सरकार गिराने की भी तैयारी है। आप बिहार में देख लीजिए, महागठबंधन की सरकार है, उसे तोड़ने के लिए बीजेपी लगातार लगी हुई है। अब दिल्ली में भी अपनी साठगांठ बना रही है। तो इसी को देखते हुए आपको बता दें कि अखिलेश ने एक बात सही कही है कि अब एकजुटता की बारी है। तो यहाँ पर एकजुटता विपक्ष में बहुत जरूरी है, तभी मोदी सरकार के खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है।
बिल्कुल, देखिए लगातार हम देख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी अब सड़कों पर उतरने की तैयारी कर रही है, क्योंकि आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि अब हम अगर सड़क पर नहीं उतरेंगे तो सरकार की यानी मोदी सरकार की मनमानी बढ़ती रहेगी, सरकारी एजेंसियों की मनमानी बढ़ती रहेगी। लेकिन क्या अडानी के खिलाफ जेपीसी जांच नहीं बैठनी चाहिए? क्या सरकारी एजेंसियां अडानी के खिलाफ जांच नहीं करनी चाहिए? क्या सरकार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सवाल जवाब नहीं होना चाहिए? इस तमाम मुद्दों पर संजय सिंह ने किस तरीके से दहाड़ते हुए भारतीय जनता पार्टी की क्लास लगाई है, देखिए रिपोर्ट।
मैं उम्मीद करता हूं CBI, ED, income tax department, DRI, SEBI, ये सारी कंप, ये सारी एजेंसियां अडानी के घरों पर छापे मारेंगी, उनके, उनको बुला के पूछताछ करेंगी, इस भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करेंगी। लेकिन जैसा मैं कहता हूं, सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खुद संरक्षण मिल रहा है तो कार्रवाई कैसे होगी, यह सबसे बड़ा सवाल है। तो जब 2015 में सीबीआई पीछे चली गई, उसको जाहिर तौर पे मोदी जी से डांट पड़ी होगी कि क्या कर रहे हो, हमारे दोस्त की जांच कर रहे हो। उसके बाद डीआरआई ने 2017 में जांच बंद कर दी। अब इसमें कस्टम डिपार्टमेंट आया। अब कस्टम डिपार्टमेंट ये कह रहा है कि भैया डीआरआई वालों, ये आपने क्या किया? आपने ऐसे खुले भ्रष्टाचार की जांच बंद कर दी, क्यों आपने छूट दे दी? और वो कस्टम डिपार्टमेंट सुप्रीम कोर्ट चला गया और सुप्रीम कोर्ट में जाकर कस्टम डिपार्टमेंट ने कहा कि सारे मामले सही हैं, ये सारा भ्रष्टाचार का खेल है और उसकी सुनवाई ऑनरेबल जस्टिस कृष्ण मुरारी जी के बेंच पर होनी है। यानी ये सारे मामले अभी भी जीवित हैं, जिंदा हैं। अगर जरा सी भी नैतिकता देश के प्रधानमंत्री में बची है, महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र की और राजस्थान की जनता को जो लूटा गया है, ये जो फर्जीवाड़ा किया गया है, ये खुला भ्रष्टाचार जो किया गया है, इसके ऊपर प्रधानमंत्री जी को सामने आकर जवाब भी देना चाहिए और कार्रवाई भी करनी चाहिए इन फर्जी कंपनियों के खिलाफ और विशेष रूप से अडानी के ऊपर जिसने ये घोटाले को अंजाम दिया है।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को दिखाया कि कैसे संजय सिंह ने सीधे-सीधे तौर पर अडानी के मुद्दे को लेकर, किरण पटेल के मुद्दे को लेकर और सरकार जो 2014 से बेवकूफ बना रही है देश की जनता को, इस तमाम मुद्दों पर बात की है। नाज़मीन, जिस तरीके से अगर हम देखें कि फिलहाल में क्या जो सरकारी एजेंसियां, आज हर कोई सवाल पूछ रहा है और वो बहुत सारे लोग कमेंट करके भी पूछते हैं कि सर क्या सरकारी एजेंसियां जो हैं वो केवल विपक्ष के लिए। मैं यही सवाल पूछ रहा था, जनता को जवाब दीजिए कि क्या संविधान में यह अधिकार दिया गया है कि जितनी भी सरकारी एजेंसी हैं, जितने भी कानून हैं, जितने भी लॉ हैं, केवल आप विपक्ष के लिए इस्तेमाल करेंगे, आपकी पार्टी के नेता कोई कुछ भी करे, आपकी पार्टी से जुड़ा बिजनेसमैन कुछ भी करे, आप उसके खिलाफ काम नहीं करेंगे?
देखिए, यहाँ सीधे तौर पर आपको बता दें कि यहाँ पर विपक्ष और मोदी सरकार का जो खेल चल रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सत्ता पक्ष की बात आती है, मजबूती की बात आती है। आप देश में आपकी सरकार है, आप उसको हुकूमत से चला रहे हैं, तो यहाँ पर आप अपने इशारों पर सरकारी एजेंसियों को बखूबी नचा सकते हैं और नाच भी रही हैं, जिसका उदाहरण आपने अलग-अलग राज्यों में देख ही लिया है। राहुल गांधी को लेकर देख लिया, मनीष सिसोदिया को लेकर देख लिया है। तो इन तमाम सरकारी एजेंसियाँ अभी सत्ता पक्ष के नीचे गिर रही हैं, झुकी हुई हैं। आप देखिएगा अगर सरकार पलटी तो खेल कुछ और ही देखा जाएगा, लेकिन अभी फिलहाल मोदी सरकार सत्ता में है तो उनके इशारों पर नाचा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ विपक्ष ही ये मुद्दा नहीं उठा रहा है कि अडानी की जांच होनी चाहिए, जेपीसी जांच को लेकर चर्चा होनी चाहिए।
जनता भी इस मुद्दे को उठा रही है और हमारे साथ जुड़ती भी है, आपने कई बार देखा होगा। तो यही मुद्दा है कि क्यों जेपीसी जांच गौतम अडानी को लेकर नहीं की जाती है। तो इसी को लेकर अब आप यहाँ पर सही साबित कर सकते हैं कि ये सरकारी एजेंसियां मोदी सरकार के तले दबी हुई हैं।
और सीधा जवाब जनता से कि आखिरकार क्या वाकई देश में लोकतंत्र खत्म हो गया है और क्या 2014 के बाद लोकतंत्र जैसी चीज रही नहीं है और क्या 2024 में विपक्ष को मजबूत मिलती नजर आ रही है, क्या विपक्ष की सरकार बनेगी? तमाम खबरों को कैसे देख रहे हैं आप, देश के हालातों को कैसे देख रहे हैं, इस पर कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।